I am doctor Cheshta Gautam, P G scholar, प्रसूति तंत्र स्त्री रोग विभाग। आचार्य sushruta ने चिकित्सा स्थान के बत्तीसवें अध्याय स्वेदावचरणीय अध्याय में स्वेदन प्रयोग चिकित्सा विधि का वर्णन किया है। इसके अंतर्गत चार स्वेदन बताए हैं: ताप, उष्म, उपनाह, द्रव स्वेद। ताप स्वेद में रोगी के अंगों को तपाया जाता है वस्त्र के द्वारा, बालू मिट्टी के द्वारा, कांस्य के पात्र के द्वारा। उष्म स्वेद में उष्मा का प्रयोग किया जाता है, अर्थात कि स्टीम का प्रयोग किया जाता है, भाप का प्रयोग किया जाता है। एक मटकी में क्वाथ होता है गरम गरम, उसमें एक नली जोड़कर उससे जो भाप निकलती है उसका प्रयोग स्वेदन के लिए किया जाता है। उपनाह स्वेद में गर्म कल्क का प्रयोग किया जाता है, प्रभावित अंग पर उसका प्रयोग किया जाता है, उस पर वस्त्र बांधा जाता है। द्रव स्वेद में रोगी को गर्म क्वाथ युक्त टब में लिटाया जाता है तथा उस क्वाथ के द्वारा उसे स्नान करवाया जाता है। वात के साथ अगर कफ और मेद युक्त है तो उस स्थिति में निरग्नि स्वेद आचार्य sushruta ने बताया, इसमें अग्नि का प्रयोग नहीं होता, जैसे कि धूप का प्रयोग, क्रोध का प्रयोग, व्यायाम का प्रयोग, गर्म वस्त्रों को ओढ़ना, युद्ध करना आदि। स्वेदन से पूर्व स्नेहन का प्रयोग बताया, इसका भी बहुत एक महत्वपूर्ण कारण है। स्नेहन करने से धातुएं दोष क्लीन हो जाते हैं। उसके बाद जब हम स्वेदन करते हैं तो वह दोष पिघल जाते हैं, कोष्ठ में आ जाते हैं। उसके बाद शोधन करने पर वह शरीर से आसानी से बाहर निकल जाते हैं। स्वेदन के कई लाभ बताए हैं। त्वचा कोमल होती है, पाचक अग्नि बढ़ती है, अरुचि दूर होती है, शरीर के स्रोत खुल जाते हैं, मार्ग खुल जाते हैं, संधियों में गतिशीलता आती है, निद्रा और आलस्य भी दूर होते हैं। आचार्य sushruta ने वमन विरेचन साध्य उपद्रव चिकित्सा अध्याय में वमन विरेचन के द्वारा जो रोग साध्य हैं उनकी चिकित्सा का वर्णन किया है। स्नेहन स्वेदन करने के बाद जब दोष कोमल हो जाते हैं उसके बाद उत्क्लेशित अन्न का प्रयोग किया जाता है और वमन का प्रयोग करते हैं। इसके बाद जो लोग वमन का प्रयोग करते हैं उनको कभी भी कांस, शरीर में मल की वृद्धि, बहुत ज़्यादा नींद आना, मुंह से दुर्गंध आना, पॉइजन से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस, मुंह से कफ का स्राव होना, ग्रहणी दोष और स्वरभेद, ये रोग कभी भी वमन करने वाले व्यक्ति को नहीं होते हैं। विरेचन में अधोमार्ग से शरीर के नीचे के भाग से मल के द्वारा दोषों को निकाला जाता है। स्नेहन स्वेदन किया हुआ व्यक्ति जिसको वमन कराया गया है उसको विरेचन कराया जाता है। आचार्य sushruta ने तीन तरह के कोष्ठ बताए हैं। इसमें मृदु कोष्ठ में पित्त की प्रबलता रहती है, इस कारण से इसमें विरेचन औषधि की मात्रा का प्रयोग बहुत कम किया जाता है, मृदु मात्रा का प्रयोग करते हैं। क्रूर कोष्ठ में वात कफ दोष की प्रधानता होती है, इसमें तीक्ष्ण औषधि का प्रयोग किया जाता है। मध्यम कोष्ठ में दोष साम्य अवस्था में होते हैं, इसमें मध्यम मात्रा का प्रयोग किया जाता है। विरेचन का प्रयोग करने से बुद्धि निर्मल होती है, इंद्रिय अपने कार्य अच्छी तरह से करती है, अग्नि बढ़ती है, शरीर में उत्साह की वृद्धि होती है, बुढ़ापा देरी से आता है, शरीर की धातु में स्थिरता आती है। विरेचन द्रव्य अपना कार्य हमेशा पाचन होने के बाद करते हैं, पक्व अवस्था में कार्य करते हैं, जबकि वमन द्रव्य अपक्व अवस्था में दोषों को शरीर से निकालते हैं। वमन विरेचन से साध्य रोगों की चिकित्सा बताने के बाद उसके अगले अध्याय में आचार्य sushruta ने वमन विरेचन व्यापक चिकित्सा बताई है।
जिसमें वमन विरेचन जब हम करवा रहे हैं तो हो सकता है कि हम ठीक से नहीं करवा पाएँ, उसके कारण पंद्रह तरह के कॉम्प्लिकेशंस आचार्य sushruta ने बताए हैं कि हो सकता है कि पंद्रह तरह के कॉम्प्लिकेशंस हो जाएं। इसके अंतर्गत अगर वमन द्रव्य हम प्रयोग कर रहे हैं तो उसको ऊपर की तरफ से दोषों को निकालना चाहिए था, अगर वो नीचे की तरफ से विरेचन की तरह अगर प्रवृत्त होने लग जाए और विरेचन द्रव्य जिसे नीचे की तरफ से दोषों को निकालना चाहिए था वो ऊपर की तरफ से प्रवृत्त हो रहा है। इसी तरह के पंद्रह तरह के कॉम्प्लिकेशंस आचार्य sushruta ने बताए हैं और उनकी चिकित्सा भी बताई है। इसके पश्चात आचार्य sushruta ने नेत्र बस्ती प्रमाण प्रविभाग चिकित्सा अध्याय का वर्णन किया है। ayurveda में बस्ती एक ऐसी चिकित्सा पद्धति है जिसके द्वारा गुदा के थ्रू औषधि को पक्वाशय तक पहुंचाया जाता है। जिस प्रकार की सूर्य इतना दूर है फिर भी जल का अवशोषण पृथ्वी से कर लेता है, उसी प्रकार बस्ती का प्रयोग हम पक्वाशय में करते हैं, लेकिन वह पूरे शरीर से दोषों को खींचकर, सिर से लेकर पैर तक दोषों को खींचकर शरीर से बाहर निकालती है। क्षीण शुक्र व्यक्ति शुक्रवान होता है, जो व्यक्ति पतला है वह पुष्ट होता है, जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मोटा है वह पतला होता है। अकाल में झुर्रियाँ आना, बाल का सफ़ेद होना, इसका नाश होता है, आयु बढ़ती है और नेत्र की शक्ति बढ़ती है। बस्ती दो तरह की बताई है, एक है निरूह बस्ती, आस्थापन बस्ती भी कहते हैं, जिसमें क्वाथ का प्रयोग किया जाता है। एक बस्ती होती है अनुवासन बस्ती, जिसमें तेल की मात्रा अधिक होती है। ऑयल वाली बस्ती का भी एक प्रकार होता है मात्रा बस्ती, जिसमें अल्प मात्रा का प्रयोग किया जाता है, जिसके कारण कॉम्प्लिकेशंस नहीं होते हैं। क्वाथ वाली बस्ती शोधन करती है, लेखन करती है। स्नेह वाली बस्ती शरीर को पुष्ट करती है, वृंहण करती है। जिनको उदर रोग है, प्रमेह रोग है, कुष्ठ है, और जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा स्थूल है, मोटे हैं, उन व्यक्ति में स्नेह बस्ती का प्रयोग नहीं करते हैं, उनमें आस्थापन बस्ती का प्रयोग किया जाता है, क्वाथ वाली बस्ती का प्रयोग किया जाता है। बस्ती देते समय कुछ गलतियां या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। आचार्य sushruta ने छिहत्तर तरह के बस्ती व्यापक या कॉम्प्लिकेशंस बताए हैं। Thanks for watching. ओम धन्वंतरे नमः।